JSSC note diary channel के सभी दोस्तों को जोहार। जैसा कि आज का थंबनेल देखकर आप दोस्तों को पता चल ही गया होगा कि आज हम झारखंड के प्रसिद्ध मेलों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, क्योंकि झारखंड के जेएसएससी के कोई भी एग्ज़ाम हो इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसलिए आज का वीडियो महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों, क्योंकि मैं इसमें झारखंड के मेलों की जानकारी पूरी डिटेल के साथ आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा। इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को पूरा पूरा देखें, तभी आपको इसकी संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सकती है। और दोस्तों, जो लोग इस चैनल में नए हैं वो इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को भी क्लिक कर दें, क्योंकि जब भी हम इस चैनल में कोई न्यू वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, क्योंकि JSSC exam से रिलेटेड हम ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का video set number thirty thirty three शुरू करते हैं। <clears throat> आज का क्वेश्चन शुरू करने से पहले दोस्तों थोड़ी सी जानकारी हम झारखंड के मेलों के बारे में जान लेते हैं। आखिर झारखंड में मेल, मेले लगने की शुरुआत आखिर हुई कैसे? तो दोस्तों, ब्रिटिश शासनकाल में झारखंड के आदिवासी क्षेत्रों में कुछ खास मेलों का आयोजन तत्कालिक प्रशासन की ओर से किया जाता था। इन मेलों का प्रमुख उद्देश्य सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाले आदिवासी समूह को मेलों के उत्सव जैसे माहौल की ओर आकर आकर्षित करके उनकी उपस्थिति सुनिश्चित करना था, ताकि उनके सोच विचार और रहन सहन की शैली में आए परिवर्तन का मूल्यांकन किया जा सके। इसके अतिरिक्त दोस्तों, ब्रिटिश प्रशासक शासकों ब्रिटिश प्रशासकों के लिए मेले आदिवासियों की विभिन्न संस्कृति परंपरा से अवगत होने का भी एक अच्छा अवसर हुआ करता था। झारखंड में आदिवासी बहुल क्षेत्रों में मेलों को आजकल जतरा के रूप में कहा जतरा के रूप में जाना जाता है। ऐसे मेलों का स्वरूप अब प्रमुख रूप से सामूहिक व सांस्कृतिक हो हो गया है, जिसमें झारखंडी संस्कृति के दर्शन किए जा सकते हैं। इस कारण ही आदिवासी अथवा झारखंड संस्कृति में मेलों का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है दोस्तों। तो दोस्तों, इस तरह से झारखंड में मेलों की शुरुआत हुई, जो अब, अब काफ़ी प्रचलित हो चुकी है और हमेशा इस तरह के मेलों का आयोजन किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, झारखंड का सुप्रसिद्ध श्रावणी मेले के अवसर पर श्रद्धालुओं का सुल्तानगंज से लेकर देवघर देवघर तक के मार्ग में कौन सा दुर्गम पहाड़ी इलाका को पार करना होता है?
दोस्तों, जो लोग झारखंड के बाबा धाम की यात्रा कर चुके हैं वो इस क्वेश्चन का एकदम बिल्कुल आसानी से उत्तर दे सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जब बाबा धाम से जल चढ़ाने की यात्रा का प्रारंभ सुल्तानगंज से गंगा नदी में पवित्र जल पात्रों को भरते हैं और बोल बम के जयकारों के साथ देवघर की ओर चल पड़ते हैं, तो उसी उसी रास्ते में सुइया नामक एक पहाड़ी आता है, जिसके रास्ते बहुत ही पथरीले हैं, जिसमें चलना बहुत कठिन होता है कांवरियों के लिए। इसलिए जो भी बाबा धाम की यात्रा करते हैं इस पहाड़ी को वो लोग अच्छी तरह से याद कर लेते हैं। और दोस्तों जब बोल बम के जयकारों के साथ देवघर की चल देवघर की ओर चल पड़ते हैं तो विधान है कि इस संपूर्ण यात्रा के क्रम में पवित्र जल से भरे पात्र को पात्र को जिसे वो कांवरिया कांवरियों अपने कंधे में लिए रहते हैं, उसका संपर्क भूमि से ना हो, इसका पूरा ख्याल रखा जाता है। और दोस्तों, देवघर हिंदू धर्म धर्म धर्मावलंबियों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। झारखंड बिहार में यह बाबा धाम के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों। और बाबा धाम बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। इस मंदिर की स्थापना सन पंद्रह सौ छप्पन में उस समय में हुई जब बैजू नाम के एक व्यक्ति ने खोए हुए शिवलिंग को खोजा था। इस कारण ही इस मंदिर का नाम बैजनाथ धाम पड़ा। प्रत्येक वर्ष सावन मास में महाश्रवणी मेला लगता है, जो एक महीने तक चलता है। यह श्रावणी मेला इतना सुप्रसिद्ध हो चुका है दोस्तों कि बिहार, झारखंड सहित देश के अन्य प्रांतों से भी श्रद्धालुओं का समूह बड़ी संख्या में देवघर आते हैं। इस अवसर पर इतने अधिक श्रद्धालुओं श्रद्धालु जुड़ते हैं कि बाबा धाम में प्रवेश कर दर्शन व पूजा पूजन के लिए सात से आठ किलोमीटर तक की लंबी कतारें लग जाती है। और श्रावणी मेले के अवसर पर देवघर बाबा धाम की यात्रा धार्मिक दृष्टिकोण से भी अब बहुत महत्वपूर्ण हो चुका है दोस्तों, क्योंकि अब झारखंड सरकार द्वारा इसे पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जा रहा है तथा यह विश्व का सबसे बड़ा वार्षिक मानव मेला भी है दोस्तों। इस बात का आप लोग ख्याल खास ख्याल रखिएगा। देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा। झारखंड के दुमका जिले में लगने वाला हिजला मेला कितने दिनों तक चलता है? ऑप्शन ए पाँच दिन, ऑप्शन बी सिक्स दिन सिक्स दिन या ऑप्शन सी सेवन दिन या ऑप्शन डी फोर दिन। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सात दिन। दोस्तों जेएसएससी के कई एग्जामों में भी इस मेले से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, इसलिए इस क्वेश्चन पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा डिटेल में, क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन आजकल पूछा जा जाता है।
तो जो हिजला मेला का आयोजन होता है दोस्तों वो बसंत ऋतु यानी फरवरी मार्च में लगता है और यह मेला दुमका के दुमका के जिस स्थान पर लगता है उस स्थान को ही हिजला कहा जाता है, जो जिसका शाब्दिक अर्थ होता है हिजलोपाइट नामक खनिज का। संक्षिप्त रूप से जो संथाल परगना की पहाड़ियों में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। यह मेला मयूराक्षी नदी के किनारे आयोजित किया जाता है। इस मेले का प्रारंभ 1890 ईस्वी में संथाल परगना के तत्कालिक उपायुक्त केटायस द्वारा की गई थी। कभी-कभी दोस्तों इसका इस मेले का आयोजन किसके द्वारा किया गया था और कितना ईस्वी में किया गया था ये भी पूछा जा सक पूछा जाता है, इसलिए इस बात का भी ध्यान रखिएगा दोस्तों। और इस मेले को आयोजित कराने का मुख्य उद्देश्य सुदूर ग्रामीण इलाकों में निवास करने वाले संथाल समुदायों के आदिवासियों की सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक स्थिति का स्थिति का मूल्यांकन करने के साथ साथ सरकार की कल्याणकारी योजनाओं से जनसाधारण को अवगत कराना था दोस्तों, यही इसका मुख्य उद्देश्य था। वर्तमान में सरकार द्वारा आयोजित इस मेले का प्रमुख उद्देश्य राज्य सरकार द्वारा चलाए जाने वाले विभिन्न कार्यक्रमों की जानकारी लोगों तक देना तथा मेले में आए किसानों को उन्नत कृषि के तौर तरीकों की जानकारी देना और परंपरा परंपरागत खेल कूद तथा सांस्कृतिक विरासत को प्रोत्साहित देने के लिए अब इस मेले को झारखंड सरकार द्वारा भी प्रोत्साहित किया जा रहा है दोस्तों। दोस्तों देखते हैं next question, question number three. Jharkhand के जगन्नाथपुर में रथ यात्रा एवं मेले का प्रारंभ बड़कागढ़ के राजा ठाकुर एनीनाथ शाहदेव ने कब शुरू किया था? दोस्तों ये भी झारखंड का सुप्रसिद्ध मेलों में से एक है, इसलिए ये भी महत्वपूर्ण है जेएसएससी एग्जाम के लिए। ऑप्शन ए सोलह सौ इक्यानवे, ऑप्शन बी पंद्रह सौ इक्यानवे, ऑप्शन सी सोलह सौ नब्बे या ऑप्शन डी सत्रह सौ इक्यानवे। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में बड़कागढ़ के राजा ठाकुर एनीनाथ शाहदेव ने इस मेले को आ, मेले का आयोजन शुरू किया दोस्तों। और रथ यात्रा का जो रथ यात्रा खींचने खींचने की जो प्रथा है वो भी इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया है दोस्तों। तो चलिए इसके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। झारखंड की राजधानी रांची से लगभग 11 किलोमीटर दूरी पर स्थित एचएससी के अहाते से सटा प्रसिद्ध ऐतिहासिक जगन्नाथ मंदिर है। मंदिर के ही कारण इस नाम का इस स्थान का नाम जो पड़ा दोस्तों जगन्नाथपुर पड़ा है।
और इस मंदिर परिसर में रथ यात्रा के उप उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष आषाढ़ द्वितीया के अवसर पर विशेष मेले का आयोजन होता है, जो संपूर्ण झारखंड सहित पड़ोसी राज्यों उड़ीसा और पश्चिम बंगाल से भी सदियों से विख्यात है। और अभी भी इन क्षेत्रों से लोग इस मेले को मेले में आते हैं। और रथ यात्रा के अवसर पर आयोजित इस मेले में भगवान जगन्नाथ, भैया बलभद्र और बहन सुभद्रा को नदी सुभद्रा को नंदी रथ पर विराजमान कराया जाता है। मेले में उपस्थित श्रद्धालु और भक्तगण रथ को सामूहिक रूप से खींचकर मौसी बाड़ी ले जाते हैं, जहां भगवान जगन्नाथ, भैया बलभद्र और बहन सुभद्रा आठ रातों तक निवास करने के बाद नौवें दिन अपने घर लौट जाते हैं। रथ यात्रा के अवसर पर जगन्नाथपुर में नौ दिन तक चलने वाले मेले का मेले को स्थानीय लोग रथ मेला कहते हैं, जो कि झारखंड में काफ़ी प्रचलित है। इसका इसका समापन दोस्तों नौ दिन नौ दिन बाद घुरती रथ यात्रा के समय होता है, जिसमें काफ़ी संख्या में यहाँ जनसं यहाँ की जनजातियाँ उपस्थित होती है इस घुरती रथ यात्रा को देखने के लिए। मेले में आदिवासी और अन्य झारखंडी लोगों के उपयोग में आने वाली चीज़ें जैसे धनुष बाण, बांस का ता बांस का छाता, खजूर के पत्ते की चटाई, चकला, बेलन और तावा, कढ़ाई जैसे घरोली घरेलू यूज वाले से लेकर विभिन्न प्रकार के पारंपरिक वाद्य यंत्र जैसे मांदर, नगाड़े, ढोल और जो झांझ, बांसुरी आदि की बिक्री मुख्य रूप से होती है, जिस कारण भी इस मेले का महत्व है जो काफ़ी बढ़ जाता है दोस्तों। देखते हैं next question, question number four. Jharkhand का प्रसिद्ध मुड़मा जतरा मेले में उरांव जनजाति समुदाय के कितने पहाड़ा के लोगों द्वारा सांस्कृतिक प्रस्तुति दी जाती है? दोस्तों ये झारखंड के आदिवासियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और सुप्रसिद्ध मेला है दोस्तों, इसलिए इसके इसको इस क्वेश्चन को भी थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, इसका डिटेल और इसका आंसर भी। ऑप्शन ए इक्कीस, ऑप्शन बी पच्चीस, ऑप्शन सी तीस या ऑप्शन डी चालीस। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D. Mudma Jatra मेले में उरांव जनजाति समुदाय के चालीस पहाड़ा के लोगों पहाड़ा समुदाय के लोगों द्वारा सांस्कृतिक प्रस्तुति प्रस्तुति दी जाती है, जो कि इस मेले का प्रमुख आकर्षण का केंद्र है। इसी को देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं इस मेले में। तो चलिए दोस्तों इस मेले के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं, क्योंकि इस मेले से भी क्वेश्चन JSSC एग्जाम में पूछे जाते हैं।
रांची से लगभग 28 किलोमीटर दूर रांची डाल्टनगंज मार्ग पर मुड़मा नामक गांव है। यहीं पर प्रतिवर्ष दशहरे से 10 दिन बाद मुड़मा जतरा का भव्य आयोजन होता है। इस मेले की अपनी एक अलग सामाजिक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक पहचान है दोस्तों। मुड़मा जतरा का प्रारंभ किस तरह हुआ इसका कोई लिखित प्रमाण तो नहीं है दोस्तों, लेकिन लोकगीतों में वर्णित प्रसंग एवं मौखिक इतिहास के अनुसार मुड़मा जतरा के स्थान स्था स्थापना काल का संबंध उरांव आदिवासी समुदाय समुदाय के रोहतासगढ़ से भागकर आने से जोड़ा जाता है। मुड़मा में उनका सामना इस क्षेत्र में रह रहे मुंडा आदिवासी समुदाय से हुआ था उस समय, परंतु कुछ विद्वानों का मानना है कि जब उरांव लोगों ने अपनी व्यथा व्यथा और कथा मुंडाओं को सुनाई तो उन्होंने इन लोगों को पश्चिमी वन क्षेत्र को साफ करके वहीं रहने का सुझाव दिया था। यह समझौता मुड़मा में ही हुआ था। उस ऐतिहासिक समझौते की याद की याद या स्मृति में ही मुड़मा जतरा का आयोजन होता है दोस्तों। मुड़मा जतरा एक दिन और एक रात का सामाजिक सांस्कृतिक आयोजन वाला आ, ज, मेला है दोस्तों, जिसको स्थानीय बात भाषा में जतरा कहा जाता है। मुड़मा गांव का पाहन ग्रामीणों के साथ जल और अन्य पूजन सामग्री के साथ जतरा स्थल पर आता है। इस जुलूस में ग्रामीण नाचते गाते नाचते गाते और गाजा बाजा बजाते हुए साथ चलते हैं। जतरा खूटा स्थल जो कि उरांव जनजातियों के लिए खूटा स्थल बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है दोस्तों। इस पर पाहन पारंपरिक रूप से सरगुजा के फूल सहित अन्य पूजन सामग्रियों के साथ देवता का आह्वान दे हो, हो, मतलब देता है। फिर दूसरे दिन सभी दल जतरा खूटा में परिक्रमा करते हैं, प्रणाम करते हैं और इसके बाद अपने अपने दलों के साथ नृत्य गान करके प्रसन्नता व्यक्त करते हैं और इसी के साथ इस मेले का समापन हो जाता है दोस्तों। देखते हैं next question, question number five. Jharkhand का प्रसिद्ध मेला किसी निर्धन कुर्मी किसान की बेटी के सतीत्व की याद में आ, लगाया जाता है। ये एक प्रकार की अनोखी अनोखा मेला जो झारखंड में लगाया जाता है दोस्तों, और इससे भी जेएसएससी के सीजीएल में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और कई बार रिपीट भी हो चुका है, तो इस क्वेश्चन को भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। यह पहला ऑप्शन है करमदाहा मेला, ऑप्शन बी टुसु मेला, ऑप्शन सी रामरेखा मेला, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
जो झारखंड का प्रसिद्ध मेला टुसु मेला है वो आ, आ, निर्ध, आ, किसी निर्धन कुर्मी किसान की बेटी की सतीत्व के आद में याद में लगाया जाता है। तो चलिए इस मेले के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। झारखंड के पंचपरगना क्षेत्र में टुसु मेले का आयोजन किया जाता है। टुसु मेले का संबंध एक पौराणिक कथा से है। इस कथा के अनुसार टुसु किसी निर्धन कुर्मी किसान की बेटी थी। उसकी सुंदरता की चर्चा तत्कालिक कुर्मी राजा के कानों में भी पड़ी। राजा ने सुंदर टुसु को हासिल करने के लिए एक कुटिल चाल चली। उसने किसानों पर दुगना कर लगा दिया ताकि लगा दिया, जबकि चारों ओर अकाल पड़ा था और सूखे के कारण फसल भी नहीं हुई थी। और दोस्तों टुसु जो कैसा किसानों की जो फसल नहीं हुई थी, इस कारण किसानों ने जो कर देना रा, राजा को मंजूर नहीं था और इस कार्य में टुसु ने ही किसानों के साथ मिलकर राजा के अत्याचार का सामना किया। अनेक निर्दोष किसान मारे गए और टुसु ने अपनी नदी उफनती नदी में कूदकर अपने प्राण गंवाते हुए अपने सतीत्व की रक्षा की। टुसु के बलिदान के याद में ही टुसु मेले का आयोजन किया जाता है दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन। और टुसु महोत्सव और मेले का अंतिम दिन होता है। और इस पर्व रात्रि इससे पूर्व रात्रि में जागरण होता है और इस इसमें आठ प्रकार के अनाजों को भूनकर टुसु को भोग लगाया जाता है। युवतियाँ टुसु की प्रतिमा का निर्माण कर रंग बिरंगे श्रृंगार करती हैं, जो कि एक बांस के फ्रेम में बना होता है। यह निश्चित स्थान पर प्रतिमा स्थापित करके रात्रि में ही टुसु के गीत गाए जाते हैं और सूर्योदय से पूर्व ही प्रतिमा प्रतिमा का विसर्जन कर दिया जाता है। इस प्रकार झारखंड के प्रसिद्ध टुसु मेले का समापन हो जाता है। देखते हैं next question, question number six. Simdega का प्रसिद्ध रामरेखा मेला कितने दिनों तक आयोजित किया जाता है? ऑप्शन ए थ्री तीन दिन, ऑप्शन बी चार दिन, ऑप्शन सी पाँच दिन या ऑप्शन डी छः दिन। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए थ्री दिन। सिमडेगा में रामरेखा नामक स्थान पर प्रतिवर्ष कार्तिक पूर्णिमा के दिन आयोजित किया जाता है। सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं इस अवसर पर। मेला स्थल एक पहाड़ी पर स्थित है जहां प्राचीन काल की गुफाएं भी हैं। इन गुफाओं में भगवान राम और माता सीता के अलावा अन्य देवी देवताओं की प्रतिमाएं भी हैं, इसलिए भी यह श्रद्धालु श्रद्धालुओं के लिए एक पवित्र स्थल बन चुका है दोस्तों। और यहाँ पे एक पवित्र कुंड में कुंड भी है जहाँ स्नान करके देवी देवताओं के दर्शन किए जाते हैं इस मेले के अवसर पर। दोस्तों देखते हैं next question, question number seven, Ind Jatra मेला का शुरुआत किसने किया था? Option A Sugna Munda, option B Madra Munda, option C Sivan Munda, option D Jeevan Munda. दोस्तों इंद जतरा मेला से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जेएसएससी के एग्जाम में। Option A Sugna, option A सुग, ऑप्शन आपको बता दिए हैं दोस्तों, तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मंदरा मदरा मुंडा ने ही इंद जतरा मेले का शुरुआत किया था। इस मेले की शुरू जो शुरुआत है नागवंशी शासनकाल के समय में ही हुई थी और इस मेले का आरंभ में सुतियांबे गढ़ गढ़ में गढ़ से हुआ था। इस मेले को पारंपरिक रीति रिवाज से लगाने का एक विशेष प्रथा है। इन जतरा मेला लगाने में बारह, बाईस या चौबीस एवं या चौबीस जो पहाड़ा समुदाय होते हैं उनके योगदान से यह मेला लगता है दोस्तों। मेले में एक विशाल टोपरा बनाया जाता है जो गोवर्धन पर्वत का प्रतीक है। टोपरे की पूजा पाहन और पंडित दोनों करते हैं। इसके बाद कुमा कुम्हरिया के पह, पहान घर की कोई कुंवारी लड़की अपने पैर से तीन बार टोपरा को लात लगाती है, तब टोपरा को उठाकर गाड़ा जाता है और इसे नौ दिनों तक वहीं छोड़ दिया जाता है और इसके बाद यह मेला भी संपन्न हो जाता है। देखते हैं दोस्तों next question, question number eight, Jharkhand में लगने वाला हथिया पत्थर मेला किस जिले में लगता है? Option A Ramgarh, option B Jamtara, option C Bokaro या ऑप्शन डी जमशेदपुर। दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जो झारखंड में लगने वाला हथिया पत्थर मेला है वो बोकारो जिले के अंतर्गत फुसरो नामक स्थान पर लगता है। इस क्षेत्र पर यह विख्यात हथिया पत्थर मेला आयोजित किया जाता है। यहीं पर जरीडीह नामक बाजार में शिव मंदिर भी है दोस्तों। इसी इसी नदी इसी मंदिर के निकट एक नदी तट पर मकर संक्रांति के अवसर पर इस विशेष मेले का आयोजन किया जाता है। इस मेल इस मेले के बारे में एक लोक कथा प्रचलित है कि दक्षिण के एक राजा अपने पुत्र की बारात लेकर दामोदर नदी पर पहुँचे पहुँचते हैं तो नदी की धारा प्रचंड वेग से बह रही थी। उस समय नदी पार करना असंभव था। राजा ने तब नदी से क्रमबद्ध होकर प्रार्थना की, यदि वे अपने पुत्र का विवाह संपन्न कराकर सकुशल लौट आए तो तट पार तट पार करने पर बकरे और भैंस की बलि चढ़ाएंगे। राजा की प्रार्थना सुनकर नदी की धारा शांत हो गई और बरातियों के साथ पार उतर गए राजा और पुत्र का विवाह कराकर कराकर राजा पुत्रवधू के साथ पुनः नदी पार आ गए। राजा ने सकुशल नदी पार कर लेने के बाद भी बाद भी अपनी मन्नत पूरी नहीं की और न ही बलि अर्पित की। फलस्वरूप राजा राजा उसका पुत्र वधू, बाराती, सेवक और ऊँट, हाथी, घोड़े आदि पत्थर के बन गए उसी के उसी नदी के किनारे। और उसी नदी उसी पत्थर उसी पत्थर वाली पहाड़ी इलाके में आज भी मेले का आयोजन किया जाता है, ऐसी एक प्रथा है। देखते हैं दोस्तों आज का next question, question number nine. Karamdaha मेला झारखंड के किस जिले में लगता है? Option A Hazaribagh, option B Gumla, option C Dumka, option D Jamtara. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जामताड़ा। नारायणपुर के करमदाहा नामक स्थान स्थान पर मकर संक्रांति के अवसर पर ऐतिहासिक करमदाहा मेले का आयोजन किया जाता है। प्रतिवर्ष भगवान शिव के मंदिर परिसर में यह मेला आयोजित होता है। पंद्रह दिन तक चलने वाले इस मेले में न केवल आसपास के लोग आते हैं बल्कि अन्य प्रांतों के श्रद्धालु भी भाग लेते हैं। जन जनश्रुति जनश्रुति के अनुसार यह ऐतिहासिक मेला सत्रहवीं सदी के मध्य से आयोजित किया जाता रहा है दोस्तों। और प्रतिवर्ष मकर संक्रांति के अवसर पर हजारों की संख्या में श्रद्धालुजन यहाँ दर्शन दर्शन पूजा के लिए आते हैं। देखते हैं दोस्तों आज का नेक्स्ट क्वेश्चन और last question, question number ten. Jharkhand में भूत मेले का आयोजन किस प्रखंड में किया जाता है? ऑप्शन ए पलामू प्रखंड परमा झारखंड में भूत मेले का आयोजन किस प्रमंडल में किया जाता है? ऑप्शन ए पलामू प्रमंडल, ऑप्शन बी उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल, ऑप्शन सी दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए परमाणु पलामू प्रमंडल। पलामू के हैदर नगर में सुविख्यात देवी धाम है। इसका इतिहास लगभग सौ वर्ष पुराना है। माना जाता है लगभग दो एकड़ के देवी धाम परिसर में प्रत्येक वर्ष चैत मास मास की प्रति प्रति प्रतिपदा से पूर्णिमा तक पंद्रह दिनों तक अनोखा भूत मेले का आयोजन किया जाता है, जो इस तरह का झारखंड में एकमात्र मेला यहीं पर आयोजित किया जाता है, जिसमें भूत प्रेत से ग्रस्त लोग अथवा जिनके घरों में सुख शांति नहीं होती या संतान की मनोकामना मनोकामना वाले निसंतान लोग इस मेले में बड़ी संख्या में आते हैं। यहाँ की मान्यता के अनुसार देवी धाम में हलवाइयों का एक विशेष समुदाय द्वारा चीनी की बनाई मिठाइयाँ भी चढ़ाई जाती है। जनजात जनजाति जनश्रुति के जनश्रुति है कि इस मेले का विस्तार औरंगाबाद से आए हलवाइयों के एक समूह समूह के आने आने के बाद ही हुआ। इस समूह में एक ओझा भी था। उस समय में उस समय से आज तक मेले में भूत प्रेत ग्रस्त लोगों को ओझाओं द्वारा झाड़ फूंक करने की करते हुए देखा जा सकता है, जो कि झारखंड का एकमात्र ऐसा मेला है जो पलामू प्रमंडल में लगता है। तो दोस्तों, ये था आज का झारखंड में लगने वाले प्रमुख मेलों के बारे में एक छोटी सी जानकारी, जो कि झारखंड के जेएसएससी के आने वाले एग्जामों में पूछे जा पूछे जा सकते हैं, जिसके लिए ही मैं ये वीडियो सेट तैयार किया था। तो आप लोगों को इस वीडियो सेट का क्वेश्चन कंटेंट कैसा लगा उसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और आपका कोई सजेशन हो तो उसको भी आप ज़रूर कमेंट कीजिए, क्योंकि आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग कमेंट बिल्कुल भी नहीं करते हैं, इसलिए प्लीज़ कमेंट किया कीजिए। आपको जो भी इसमें आ, आ, मतलब इम्प्लीमेंट चाहते हैं उनके बारे में अगर आपका सजेशन अच्छा लगा तो हम इस पर इम्प्लीमेंट ज़रूर करेंगे। तो आज का दोस्त आज का वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इसके लिए भी कोई पैसे नहीं लगते।